ये लो सब्ज़ी की लिस्ट। और अम्मा ने खासकर कहा है कि गोल वाले बैंगन लेकर आ जाना, उन्हें बैंगन का भरता खाना है। पिछली बार भी उन्होंने बैंगन मंगाए थे, आप भूल गए थे, पर इस बार याद से बैंगन ले आना।
अरे भाई, एक सेकंड के अंदर तुमने इतनी बार बैंगन बैंगन बोल दिया है कि अब तो मैं उसे भूल ही नहीं सकता। ये अम्मा भी ना, पता नहीं इन्हें बैंगन का भरता इतना क्यों पसंद है।
सुरेश सामान की लिस्ट लेकर बाज़ार चला जाता है और थैला भरकर सब्ज़ी खरीद लाता है। हे भगवान, इतना याद दिलाने के बाद भी आप बैंगन लाना भूल गए। अब अम्मा मुझे सुना सुना कर मार डालेंगी। उन्हें तो लगेगा कि मैंने जानबूझकर आपको नहीं बताया।
ये लो, मैं भी यही सोच रहा था रास्ते भर कि कौन सी ऐसी सब्ज़ी है जिसे मैं भूल गया। अच्छा तुम एक काम करो आ, ये सामान देखो, मैं भागकर बैंगन खरीद लाता हूँ।
सुरेश वापस बाज़ार की तरफ़ चल देता है। अंधेरा हो चुका था, तभी उसे एक आदमी अपनी रेहड़ी को लाते हुए दिखाई देता है। उसकी रेहड़ी पर केवल दो बैंगन रखे थे।
अरे भाई, बैंगन कैसे दिए?
अरे बाबूजी, सारे बैंगन बिक गए हैं, बस ये दो बचे हैं। इनका क्या मोल भाव करना, बीस रुपए में ले जाओ।
ये लो भैया, बीस रुपए पकड़ो और ये दोनों बैंगन दे दो। अगर आज बैंगन घर नहीं पहुँचे तो मेरी माँ तो मेरा बैंगन का भरता बनाकर खा जाएगी।
सब्ज़ी वाला हँसते हुए वो दोनों बैंगन सुरेश को पकड़ा देता है। घर आने पर वो बैंगन रूपा को दे देता है। अरे देख लिया तेरा प्यार सुरेश, सारी सब्ज़ी याद रहती है तुझे, बस बैंगन याद नहीं रहते। हाँ।
अरे अम्मा, तुम्हें पता है ना कि बैंगन की सब्ज़ी मुझे इतनी खास पसंद नहीं है। तुम्हें न जाने सब्ज़ी में ऐसा क्या मिलता है।
हाँ हाँ, अब तो तू ऐसा ही बोलेगा। रूपा, अरे ओ रूपा, अब रात हो गई है, अभी रहने दे। कल सुबह तू मेरे लिए चटपटा सा बैंगन का भरता बना देना, ठीक है? ठीक है अम्मा। अगले दिन सुबह।
देखो भाई, मेरे ऑफ़िस के लिए तुम टिफ़िन में कुछ और बनाकर दे देना। भगवान के वास्ते वो बैंगन का भरता तो बिल्कुल मत देना। अम्मा के लिए दोपहर में बना देना।
हाँ हाँ, सबको बस यही लगता है कि इस घर में सबसे ज़्यादा फ्री मैं ही हूँ। अभी कुछ बनाऊँगी, दोपहर में कुछ और बनाऊँगी।
अच्छा तो तुम एक काम करो, दोनों सास बहू बैठकर बैंगन का भरता खाओ। मैं ऑफ़िस में ही कुछ मंगाकर खा लूँगा।
ऐसा बोलकर सुरेश ऑफ़िस के काम के लिए निकल जाता है और रूपा घर का काम खत्म कर किचन में आकर बैंगन का भरता बनाने की तैयारी करती है। एक बड़ा गोल वाला बैंगन लेती है और उस पर तेल लगाकर उसे चूल्हे पर रख देती है।
अरे मार डाला मार डाला, कैसे लोग हैं, सोने भी नहीं देते। अरे गरम आग पर बैठा दिया मुझे।
बैंगन को उछलता हुआ देखकर रूपा डरकर किचन से बाहर निकल आती है। बैंगन अपने आप को आग से हटाकर ठंडे पानी में डाल देता है। तभी रूपा डरते डरते रसोई में आती है।
अब वहाँ पर खड़े खड़े क्या देख रही हो? मैं ठंडे पानी में ठंड से काँप रहा हूँ। मुझे निकालकर किसी कपड़े से पोंछ तो दो।
भूत! भूत! ये, ये बैगन नहीं, ये तो भूत है!
अरे जरा आँखें खोल कर देखो, मैं बैंगन ही हूँ, कोई भूत नहीं हूँ। ठंड के मारे अकड़ गया हूँ, जरा मुझे कपड़े में डाल दो।
रूपा रसोई से भागने को हो ही रही थी, तभी वो बैगन उससे रिक्वेस्ट करता है कि वो गलती से ज़्यादा ठंडे पानी में गिर गया है, उसे बाहर निकाल ले। रूपा डरते डरते उस बैंगन को बाहर निकालकर कपड़े से पोंछ देती है।
हाँ शुक्र है, अब मैं अच्छा महसूस कर रहा हूँ। तुमने भी गजब कर दिया। आओ देखा ना ताओ, तेल लगाकर मुझे चूल्हे पर रख दिया है।
इसमें मेरी क्या गलती है? मुझे थोड़ी पता था कि तुम बोलने वाले बैंगन हो।
बोलने वाला नहीं, मैं एक जादुई बैंगन हूँ और मैं सब कुछ कर सकता हूँ। बताओ, तुम्हें कौन सा काम करवाना है?
फ़िलहाल तो दोपहर के खाने का समय हो गया है। अगर आज अम्मा को बैंगन का भरता ना मिला तो मेरा भरता बना देंगी।
बस, इतनी सी बात तो ये लो।
जादुई बैंगन अपने हरे डंठल को इधर उधर हिलाता है। रूपा देखती है कि रसोई में तरह तरह का खाना बना रखा हुआ है, जिसमें बैंगन का भरता भी है। तभी अम्मा रसोई में आती है। अरे रूपा, क्या कोई मेहमान आने वाला है? तूने तो मुझे बताया ही नहीं। इतना सारा खाना और वो भी इतना स्वादिष्ट, लाजवाब। नहीं नहीं अम्मा, मेहमान तो कोई नहीं आ रहा। बस ये तो इस जादुई बैंगन ने अपना जादू दिखाने के लिए रख दिया है। जादुई बैंगन? अरे तेरा दिमाग तो ठीक है। अरे ये जादू की कहानियाँ तो मेरे बचपन में मेरी दादी और नानी सुनाया करती थी। आज कहाँ जादू रह गया है। आज तो टीवी चलता है, फ़ोन चलता है, जादू थोड़े चलता है।
अरे अम्मा, जादू भी चलता है। सही से देखो, मैं जादुई बैंगन हूँ।
बैंगन की आवाज़ सुनकर बैंगन की तरफ़ देखती हैं और उछल पड़ती हैं।
क्या हुआ अम्मा? तुम तो चौंक गई। देख लिया, अब भी जादू चलता है।
ये भगवान, ये मेरी आँखें क्या देख रही हैं? ये तो सचमुच में जादुई बैंगन है। कैसे पटर पटर बोल रहा है।
अम्मा, बोल ही नहीं रहा हूँ, बल्कि इतना स्वादिष्ट खाना भी लगा दिया है। जरा खाकर तो बताओ।
रूपा और अम्मा खाना खाने बैठ जाते हैं। खाना इतना लाजवाब था कि वो दोनों भूख से ज़्यादा ही खा लेती हैं। हे भगवान, इतना सारा खाना खा गई हूँ कि पेट भी फटने को हो रहा है। अम्मा, बिल्कुल सही कह रही हो, मेरी भी ऐसी ही हालत हो रही है।
अरे मेरे होते हुए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वो खाना तो मैं अभी छूमंतर कर देता हूँ।
थोड़ी ही देर में वो दोनों अपने आप को पहले जैसा महसूस करती हैं। अच्छा, तो तू जादुई बैंगन है, ये तो मैंने देख लिया। अ, लेकिन इस खाना वाना बनाने के अलावा और क्या जादू जानता है?
अम्मा, आप बताओ, आप कौन सा जादू देखना चाहती हैं?
मेरे गाँव में बड़ा सा हिंडोला लगा करता था झूलने के लिए। मुझे वो बहुत पसंद है। लेकिन जब से शहर में आई हूँ, यहाँ ना जाने कैसे कैसे झूले होते हैं, बस वही नहीं मिलता। मेरी बड़ी इच्छा है मरने से पहले एक बार उस झूले पर झूल लूँ। हाँ।
बस इतनी सी बात। चलो ठीक है, आप अपनी आँखें बंद करो।
अब अम्मा जैसे ही अपनी आँखें बंद करती हैं, अपने आप को हिंडोले पर पाती हैं। जी भर कर झूलने के बाद अम्मा खुश हो जाती हैं और बैंगन से कहती हैं कि वापस घर चलो। शाम को जब सुरेश घर आता है तो बड़ा परेशान था। क्या हुआ? इतना परेशान क्यों लग रहे हो? तबीयत तो ठीक है ना?
हाँ तबीयत को तो कुछ नहीं हुआ है, बस आज ऑफ़िस में बहुत इंपॉर्टेंट फ़ाइल गुम हो गई है। अगर वो कल सुबह तक मुझे नहीं मिली तो मेरी नौकरी चली जाएगी। ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने जानबूझकर उस फ़ाइल को गुम कर दिया।
भगवान न करे आप पर कोई मुसीबत आए। सुरेश परेशान होकर इधर से उधर घूम रहा था। रूपा चाय बनाकर ले आती है। तभी उसे अचानक जादुई बैंगन की याद आती है और वो सुरेश से कहती है, आप बिल्कुल चिंता मत करो, मैं अभी जादुई बैंगन से पूछकर बताती हूँ कि आपकी फ़ाइल कहाँ पर है।
देखो रूपा, यह मज़ाक का समय नहीं है। कौन सा जादुई बैंगन?
तभी रसोई में से बैंगन उछलता उछलता ड्राइंग रूम में आ जाता है और सुरेश से कहता है,
क्या बात है दोस्त, अपने हाथों से मुझे देखभाल कर घर लेकर आए और भूल गए। चलो वो सब तो हम बाद में बैठकर बात करेंगे। अच्छा तो तुम्हारी परेशानी ये है कि तुम्हारी इंपॉर्टेंट फ़ाइल गुम हो गई है। तुम्हारा अंदाज़ा बिल्कुल सही है। तुम्हारा ही दोस्त किशोर ने वो फ़ाइल उठाकर अपने ऑफ़िस की टेबल की ड्रो में रखी हुई है।
किशोर ने? मैं तो उसे अपना अच्छा दोस्त मानता हूँ। आखिर उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया?
क्योंकि उसे पता था कि फ़ाइल के दिखाने के बाद तुम्हारी प्रमोशन पक्की है, जबकि उसकी अभी प्रमोशन दूर दूर तक भी नहीं है। खैर, तुम इन सब बातों को छोड़ो। कल सुबह जब तुम ऑफ़िस जाओगे, वो फ़ाइल तुम्हें अपनी टेबल पर मिलेगी।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद दोस्त, तुम्हारी वजह से मेरी नौकरी बच गई।
धन्यवाद देने की ज़रूरत नहीं है, ये तो मेरा काम है, जिसमें मुझे बहुत मज़ा आता है।
वैसे बड़ी हैरानी की बात है, उस दुकान वाले के पास में दो ही बैंगन थे, उन्हें मैं ले आया। उसमें से एक जादुई बैंगन है। लगता है मेरी किस्मत बहुत अच्छी है।
हाँ, मुझे भी लगता है तुम्हारी किस्मत बहुत अच्छी है, क्योंकि मैं पूरा टाइम उस दिन सबके हाथों में आने से खुद को बचाता रहा और आखिर में देखो तुम्हारे हाथों में आ ही गया।
चलो भाई, अब तो हाथ मुँह धो लो, आपकी फ़ाइल का मामला तो सुलझ गया है ना? सब लोग खाना खाने बैठ जाते हैं। जादुई बैंगन वहीं सोफे पर आराम से बैठा हुआ था। इस बैंगन को देखकर तो सचमुच मुझे बड़ी हैरानी हो रही है। जादुई बैंगन, वो भी हमारे घर। पर सुरेश बेटा, मैं सोच रही थी अगर जादू देखना ही है तो क्यों ना आज उन सब गरीब बच्चों की मदद करें जिनके पास उनकी ज़रूरत की चीज़ें भी नहीं हैं।
अरे वाह माँ, तुमने तो बड़ा अच्छा सोचा। मैं भी यही सोच रहा था कि खाली बैठे बैठे मैं क्या करूँ।
हाँ अम्मा, ये सही रहेगा। परसों तुम्हारा जन्मदिन भी है। तुम्हारे जन्मदिन के उपलक्ष्य में हम गरीबों की मदद कर देते हैं।
देखो भाई, मुझे तो कोई आपत्ति नहीं है, पर मैं ज़्यादा दिन एक जगह पर नहीं रह सकता। मैं एक हफ़्ते तक यहाँ रुकूँगा। जो काम करवाना है इस एक हफ़्ते के बीच में ही करवा लो।
अच्छा, ऐसी बात है, तुम सिर्फ़ एक हफ़्ते के लिए हमारे पास हो, फिर उसके बाद कहाँ चले जाओगे?
मैं जादुई बैंगन हूँ। मैं उन्हीं लोगों के पास अपने आप पहुँच जाता हूँ जिन्हें मेरी ज़रूरत होती है।
अगले दिन सुबह सुरेश जब अपने ऑफ़िस जाता है तो उसे फ़ाइल अपनी टेबल पर ही मिलती है। वो अपने बॉस को सारी फ़ाइल दिखाने के बाद प्रमोशन पा जाता है। घर आने पर वो बहुत खुश था और अगले दिन वो जादुई बैंगन की मदद से अपनी माँ के जन्मदिन पर सभी बच्चों को अच्छे-अच्छे उपहार गिफ्ट देता है और बहुत सारे ज़रूरतमंद लोगों की मदद करता है। जादुई बैंगन भी कुछ दिन सुरेश के यहाँ रहने के बाद अपने आप एक रात वहाँ से गायब हो किसी और दूसरे ज़रूरतमंद के पास चला जाता है।
अहिल्या अब जवान हो चुकी थी, लेकिन बचपन में मिली हुई सभी जिम्मेदारियों को वह आज भी उसी तरह निभा रही थी। बचपन में ही माता-पिता के गुजर जाने के बाद अहिल्या अपनी दादी के साथ रहती थी और 12 साल की उम्र से ही वह अपनी दादी के साथ सब्जी बेचने का काम किया करती थी। समय के साथ साथ सब कुछ बदल जाता है। उसकी दादी अब काफी बूढ़ी हो चुकी थी और अहिल्या अब गली गली सब्जी बेचने के लिए जाया करती थी। सुबह सुबह सब्जियां ताज़ी रहती हैं अहिल्या, कहाँ मेरे चक्करों में पड़ी हुई है। अरे मेरे इतने हाथ पैर चलते हैं कि मैं अपना सामान उठा सकती हूँ। जा बेटा, जल्दी जा, काम को देर हो रही है।
हाँ हाँ बस करो दादी, मुझे पता है मेरे बाद घर में तुम कितने काम करती हो। चुपचाप यहीं बैठी रहती हो पूरा दिन। तुम्हें पता है मुझे तुम्हारी कितनी चिंता रहती है, इसलिए ये खाना पीना सब मैं यहाँ टेबल पर रख कर जाती हूँ। मेरी प्यारी दादी को किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो वह उसे अपने पास ही मिले।
ना जाने कौन से पुण्य किए होंगे मैंने जो तेरी जैसी पोती मिली है। अब तो कोई राजकुमार आए और तेरी शादी हो जाए।
दादी, अपनी आंखों से वही सपने देखो जो पूरे हो सकते हैं। ये गरीब की कुटिया है, यहाँ कोई राजकुमार नहीं आने वाला। चलो अब मैं चलती हूँ।
अहिल्या अपनी दादी को प्रणाम कर घर से निकल जाती है और सब्जी बेचने के लिए गली-गली घूमने लगती है।
सब्जी ले लो, सब्जी, ताज़ा ताज़ा सब्जी, आलू, बैगन, भिंडी, तोरी, सब्जी ले लो, सब्जी, सब्जी वाली।
अरे ओ सब्जी वाली, जरा इधर तो आ। क्या सब्जी है आज तेरे पास?
आपको क्या चाहिए जीजी? मेरे पास तो आलू, बैगन, भिंडी, तोरी, हरा धनिया सब कुछ है।
दो बैगन दे दे, बढ़िया सा भरता बनाना है।
अभी लो, इतने ताज़ा बैगन है कि भरता बड़ा मस्त बनेगा। हरा धनिया और हरी मिर्च भी दे दूं क्या?
बगैर हरे धनिया और मिर्च की तो भरता बनने से रहा। ला, दस रुपए का वो भी दे दे। अहिल्या उस औरत को सब्जी दे अगली गली में जाकर आवाज लगाने लगती है।
सब्ज़ी ले लो सब्ज़ी, ताज़ा ताज़ा सब्ज़ी।
अरे ओ सब्जी वाली, जरा एक किलो भिंडी तो तोल दे। और देख, भिंडी कच्ची होनी चाहिए।
भाई साहब, कोई भी भिंडी उठाकर देख लो, बिल्कुल ताज़ी मिलेगी।
हाँ हाँ ठीक है, एक किलो आलू भी तोल दो।
अहिल्या टोकरी में से निकालकर सब्जियाँ खोलकर उस आदमी को दे देती है। तभी वहाँ पर तीन चार औरत और आ जाती हैं और वह सबको सब्जियाँ देने लगती है। सब्जी वाली आज बड़ी देर से आई है तू। मैं कब से तेरा इंतजार कर रही थी। घर में मेहमान आने वाले हैं और आलू तक नहीं है घर में। ऐसा कर, जल्दी से एक किलो आलू, हरा धनिया, हरी मिर्च और एक किलो बैगन भी तोल दे।
अरे जीजी, बैगन तो एक ही बचा है, आप कहो तो दे दूँ।
ना ना, रहने दे, तेरे एक बैगन से मेरे इतने बड़े कुनबे का भोजन नहीं बन पाएगा। औरत सब्जी लेकर घर के अंदर चली जाती है और पैसे लाकर अहिल्या को दे देती है। अहिल्या अपनी चुन्नी के कोने को खोलकर उसमें पैसे बांध लेती है और चलते चलते जब वह काफी थक जाती है तो एक मंदिर के बाहर बैठ जाती है।
चलो भगवान का शुक्र है, आज सारी सब्जियां हाथों हाथ निकल गईं। अब ये एक बैगन बचा है। मैंने सुबह ही एक बैगन की सब्जी बनाई है, अब तो मन भी नहीं कर रहा। ऐसा करती हूँ, यहाँ मंदिर में रख देती हूँ, पुजारी के काम आ जाएगा या वो किसी और को दे देंगे।
यह सोचकर अहिल्या बैगन को लेकर मंदिर में भगवान शिवलिंग के पास रख देती है। तभी उसे आवाज सुनाई देती है।
भगवान के दर्शन हो गए मुझे तो। क्या ओहो भाग्य पाए हैं मैंने। धरती पर आने के बाद कभी सोचा न था कि इस तरह मंदिर में आकर भगवान के दर्शन करने को मिलेंगे। अहिल्या, तुमने तो मेरा मन खुश कर दिया। मांगो तो सही, क्या चाहिए?
हे भगवान, ये मैं क्या देख सुन रही हूँ? सब्जियां भी कभी बोलती हैं। जरूर बैगन के अंदर कोई भूत होगा।
<laughs> नहीं नहीं नादान लड़की, मैं तो ये जादुई बैंगन बोल रहा हूँ। मैं एक जादुई बैंगन हूँ और आज तुम्हारी वजह से मैं आज मंदिर में भगवान के दर्शन कर पाया हूँ। मैं सब काम कर सकता हूँ। मुझे उठा लो अहिल्या, अपने घर ले चलो। आज के बाद मैं तुम्हारे साथ रहूँगा। तुम्हें जिस भी चीज़ की ज़रूरत हो मुझे बताना।
तभी अहिल्या देखती है कि एक बूढ़ी औरत मंदिर में आती है और भगवान के आगे हाथ जोड़कर रोने लगती है।
कितना तिरस्कार करवाएगा भोलेनाथ। दो दिन से भूखे घूम रही हूँ। जिसके दर पर जाती हूँ, सब मुझे लताड़ देते हैं। तूने मुझे इस धरती पर भेजा है। तू ही मेरे जलपान का प्रबंध कर, वरना तो मैं तेरी चौखट पर अपना सर पटक पटक कर मर जाऊँगी।
ऐसा तो ना कहो बूढ़ी माँ, भगवान के दर पर आकर भी इतना अविश्वास। दुनिया जहाँ से ठोकर मिल सकती है, लेकिन यहाँ भगवान के दर से नहीं।
लगता है ये बूढ़ी अम्मा काफ़ी दुखी है। इन्हें कई दिनों से खाना नहीं मिला है और ना ही इनके पास पैसे हैं। बहू बेटा ने घर से निकाल दिया है। हे भगवान, ये कौन बोल रहा है जिसने मेरे जीवन का चित्रण कर डाला? बूढ़ी अम्मा, मैं बोल रहा हूँ जादुई बैगन। अब तेरे सारे दुख के दिन बीत गए हैं। अब तू अपनी उस झोपड़ी में चली जा, जहाँ तेरा बेटा बहू ने तुझे रहने के लिए दी है, और शाम को चमत्कार देख। फ़िलहाल तो तू पेट भर कर खाना खा, तू बहुत कमज़ोर लग रही है। देखते ही देखते वहाँ एक भोजन की थाली आ जाती है, जिसमें दाल, चावल, रोटी, सब्ज़ी, दही और मीठा भी था। अहिल्या तो हैरान थी। वह बूढ़ी काकी भी बड़ा हैरान थी। वह भोजन करने लगी और अहिल्या और जादुई बैगन को आशीर्वाद देकर वहाँ से चली जाती है। जादुई बैगन के कहने पर अहिल्या उसे अपने साथ घर ले आती है। उधर शाम को बूढ़ी काकी की झोपड़ी में, हे भगवान, यह मेरा छोटा सा बक्सा इतना चमक क्यों रहा है? वह डर कर जैसे ही अपने उस छोटे से बक्से को खोलती है, हैरान हो जाती है। वह सोने से भरा हुआ था। तभी झोपड़ी में निकलती हुई रोशनी को देखकर उसके बेटे और बहू वहाँ आते हैं और बुढ़िया को सोने के साथ देखकर उसके पैर पकड़ लेते हैं।
अरे माई, मुझे माफ़ कर दे। चल यहाँ झोपड़ी से, अब तुझे यहाँ रहने की ज़रूरत नहीं है। तू अब हमारे साथ रह।
हाँ माई, हमारे साथ रह। हम जो आज तेरे साथ कर रहे हैं, वही कल हमारी औलाद हमारे साथ करेगी। अगर तुम सच में पश्चाताप से चलकर यहाँ आए हो तो मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। हाँ, अगर तुम इस सोने के चमक को देखकर मेरे पास आए हो तो यह सोना ही काफ़ी है। मैं तुम जैसा बेटे और बहू और भी बना लूँगी।
बूढ़ी औरत मन ही मन जादुई बैंगन को धन्यवाद देती है और अपने बेटा और बहू के साथ उसके बड़े घर में चली जाती है, उधर अहिल्या के साथ।
अरे दादी ने अभी तक खाना नहीं खाया, लगता है इनकी तबीयत ठीक नहीं है।
दादी, ओ दादी, क्या बात है? तूने आज सुबह से खाना क्यों नहीं खाया?
क्या करूँ बिटिया, आज बिल्कुल भी मन नहीं था खाना खाने का। सुबह से बड़ी घबराहट हो रही है। बस भगवान से प्रार्थना कर रही थी कि मुझे इतनी जल्दी मत उठा। अभी तो मुझे तेरे हाथ भी पीले करने हैं।
अरे दादी, हाथ पीले होते हुए तो तुम तब देखोगी ना जब तुम स्वस्थ रहोगी। चलो बैठो, जल्दी से खाना खाओ, मैं तुम्हें बिल्कुल ठीक कर दूँगा।
तभी जादुई बैगन से रोशनी निकलती है और अहिल्या की दादी की चारपाई के चारों तरफ़ घूमने लगती है। देखते ही देखते उनके शरीर की सारी बीमारियाँ खत्म हो जाती हैं। हे भगवान, ये तो जादुई बैगन है, इसने तो कमाल ही कर दिया। अब मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मैं अपने आप को जवान और तरोताजा महसूस कर रही हूँ।
चलो दादी, अब जल्दी से खाना खाओ, तुम्हारी पोती भी सुबह से भूखी ही घूम रही है।
वह दोनों दादी पोती खाना खाने बैठते हैं कि तभी दरवाजे पर दस्तक होती है। इस समय हमारे घर कौन आया होगा?
दरवाज़ा खोलूँगी तो पता चलेगा ना दादी। तुम बैठो, मैं देखती हूँ।
अहिल्या दरवाज़ा खोलती है तो देखती है सामने एक बड़ा ही सुंदर सजीला नौजवान खड़ा हुआ था।
मेरा नाम प्रकाश है। क्या मुझे पीने के लिए पानी मिल जाएगा?
आ जाओ प्रकाश, आ जाओ, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था।
<laughs> अरे तुमने तो मेरी बात का बुरा ही मान लिया था। तुम्हें पता है मैं तुम्हें कहाँ कहाँ ढूंढ रहा था, और एक तुम हो जो यहाँ बैठे हो।
जादुई बैगन और प्रकाश को बातें करता हुआ देखकर अहिल्या और उसकी दादी हैरानी से दोनों की तरफ़ देख रही थीं कि तभी प्रकाश दौड़ कर आता है और बैगन को उठाकर गले से लगा लेता है।
तो मैं क्या करता, घर छोड़कर ना आता तो। तुमने उस दिन कहा कि अगर तुम कोई मेरे लिए लड़की ढूंढ सकते हो तो ढूंढो, तो मैंने तुम्हारे लिए एक अच्छी और सच्ची और सुलझी हुई लड़की देख ली है।
अरे तुम दोनों तो लगता है एक दूसरे को जानते हो।
आपस में क्या खिचड़ी पका रहे हो, जरा हमें भी तो बताओ।
ये प्रकाश है, मैं इसी के पास ही रहता हूँ। हम बहुत पुराने दोस्त हैं। प्रकाश के माता पिता चाहते हैं कि उसकी शादी एक बड़ी ही समझदार लड़की के साथ हो जाए, लेकिन वे ऐसी लड़की ढूंढ नहीं पा रहे थे। मैंने प्रकाश से कहा, तुम अपने लिए खुद एक लड़की ढूंढ लो। तब इसने गुस्से में कहा कि अगर तुम्हें ढूंढनी है तो ढूंढ लो। फिर मैं गुस्से में वहाँ से गायब हो गया और अहिल्या के पास आ गया। अहिल्या एक बहुत ही प्यारी लड़की है और प्रकाश, मैंने तुम्हारे लिए अहिल्या को पसंद किया है।
ये सुनकर अहिल्या शर्मा जाती है। प्रकाश अहिल्या को ध्यान से देखता है तो वह अहिल्या को अपना दिल दे बैठता है।
दादी माँ, अगर आपकी इजाज़त हो तो क्या मैं अपने माता पिता को यहाँ बुला सकता हूँ? वह दोनों आपसे मेरी शादी की बात कर लेंगे।
मेरी अहिल्या की तो किस्मत जाग गई। हाँ हाँ बेटा, क्यों नहीं, मैं भी अपनी पोती का विवाह करना चाहती हूँ। प्रकाश अहिल्या से पूछता है और अहिल्या भी हाँ बोल देती है। फिर प्रकाश वहाँ से चला जाता है और जादुई बैगन अहिल्या के घर को बड़ा सुंदर बना देता है। उसके पास सुंदर सुंदर कपड़े रख देता है।
अब तो तुम भी राजकुमारी दिखाई दे रही हो अहिल्या।
ये सब कुछ तुम्हारी वजह से ही तो हो रहा है।
अगले दिन प्रकाश अपने माता-पिता को लेकर आता है और कुछ दिनों बाद प्रकाश और अहिल्या की धूमधाम से शादी हो जाती है और प्रकाश दादी को भी अपने साथ ले जाता है। यह देखकर जादुई बैगन खुशी से झूमने लगता है।